जनाब रैपिड ट्रेन दिल्ली से मिरट की कनेक्टिविटी सबसे फास्टेस ट्रेन हमारी कंडरी की इसमें कौन-कौन से स्टेशन होंगे सारा का सारा अपडेशन इस खास वीडियो में आपके लिए मैं लेके आया हूँ चलिए एक बार फिर से आप सभी का जोरदार स्वागत है और जो पहली बार आये हैं मैं रिक्वेस्ट करूँगा इस चैनल को सबस्क्राइब कर लें और वीडियो को आगे बढ़ाते हैं जनाब ये जो रैपिड रेल है ये कंट्री की फास्टेस ट्रेन है जिसको हैंडेड ओवर किया गया है NCR DC को शनिवार के दिन फर्दर जो है इसको गाजियाबाद में 14 मई तक लाया जाएगा आपको ये बता दें कि ये जो ट्रेन है ये अल्स्टॉम प्लांट जो की गुजरात में स्थित है वहाँ पे इसको बनाये गया है और इसकी कनेक्टिविटी दिल्ली से मीरट के लिए सुपर फास्टेस कनेक्टिविटी के लिए इसका सारा का सारा काम किया गया है आपको ये बता दें कि इसका जो foundation है ये प्राइम निस्टर नरेंदर मोदी जी से 8 मार्ज 2019 को हुआ था और लगबाग इसमें जो लागत आई है ये 30,274 करोड का entire project है जिसकी एक costing है अगर हम rapid rail की अंदर की बात करें तो ये बहुत ही भैतरीन luxurious और much better facility के साथ passengers के लिए बनाई गई है पूरी train completely make in India है जो की आल्स्टाउं factory जो located शामली गुजरात में है वहाँ पे इसका सारा का सारा काम किया गया है अगर हम journey की बात करें तो दिल्ली से मिरट में पोचने में आपको मातर 50 मिरट का समय लगेगा आपको ये बता दे जो दिल्ली से मिरट का route है वो 82 km का route है जिसे मातर 50 मिनट में इस rapid rail के मादें से सफर बहुत जल आप सबी को छोटा आपको आने वाले वक्त में दिखाई देगा और साथ में अगर हम बात करें पेसेंजर्स की लगवग इसमें 8 लाक से 9 लाक के बीच पेसेंजर्स इसमें लोज ट्रेवल करेंगे अगर हम first phase की बात करें तो जनाब first phase में अभी फिलाल जो है शाही बाबाद स्टेशन जो गाजिबाद से दुराई डिपो इसकी मेट्रो अभी में ये जो रेल है रेपिड रेल ये चलेगी और अगर हम first phase की बात करें इसका जो टोटल रन है वो 17 किलो मीटर का इसका रन है करने का प्रस्ताफ टार्गेट रखा गया है अभी आपको इसके स्टेशन्स भी बताते हैं लेकिन इसके और रेपीड रेल के फीचर्स खुबी आप जान लीजिए कि इसके लिए दो बाइदो का ट्रांजवर्स कुशन सीटिंग इसका बनाये खड़े होने की स्टेंडिंग स्पेस की बात करें तो वाइड स्टेंडिंग स्पेस है लगेज का रेक दिया गया है सीचीडी पी कैमराज है लैप टॉप मोबाइल चार्जिंग फैसिलिटी है और आपका ऑटो कंट्रोल एम्बेंट लाइटिंग सिस्टम भी है और हीटिंग या वेंटिलेशन या एर कंडिशन सिस्टम इन सबकी अधर फैसिलिटी की बात करें तो सारा का सारा प्रावधान इस रैपिड रेल में रखा गया है और एक बात और ध्यान रखा गया है कि जो भी वूमेन पैसेंजर्स है उनके लिए एक अलग से एक वन कोच रिजर्व र आप इसमें स्टेशन देख सकते हैं कि जो इसमें स्टेशन दिख रहे हैं इसराय कालेखा, नियू अशोक नगर, आनंद विहार, साही बाबाद, गाजियाबाद, गुल्धर, दुहाई, मुराद नगर, मोदी नगर साउथ, मोदी नगर नौर्थ, मिरट साउथ, मोदी पूरब, अगर हम इस रैपीट रेल की स्पीड की बात करें, तो इसकी जो डिजाइनिंग स्पीड है, वो 180 किलोमीटर परार की है, और अप्रेशन स्पीड, 160 किलोमीटर परार की है, और एवरेश स्पीड इसकी लगबख 100 किलोमीटर परार की है, तो जनाब इसका जो concept passengers की comfortability की बगरम बात करें तो बहुत बहतरीन extremely comfortable cushions के साथ सीटेस की तैयार की गई है आपको एक बात और बता दे कि ये country की first rapid rail होगी जो की शुरू कर दी जाएगी 2025 तक जो की 82 km की route को cover करेगी दिल्ली से मिरट में और आप एक बात और बता दे अभी के लिए फिलाल at present rapid rail complete करी गई है जिसमें मातर 6 coaches है जो की deliver कर दी गई है by government of India इस शनिवार को at present की अगर हम बात करे 35 other rapid rails उस पे भी काम किया जा रहा है जो की शामली गुजरात के ही plant पे इसका का जो रहा है जिसमें 210 coaches अलग से 35 railways उसके लिए काम उस पे कर रहे हैं यह था जनाब अभी फिलाल के लिए rapid rail का concept जो लेटरस अबडेशन मैंने आप सभी को पहुचा दिया है उमीद करता हूं यह खास वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी पसंद आए तो लाइक करना ना भूले comment करना ना भूले और इस वीडियो को share करना ना भूले चायर के माद्य हम से या और किसी short share media के माद्य हम से वीडियो ज़रूर शेर करें और जो उन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है मैं request करूँगा इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें मिल